जो रूटीन लाइफस्टाइल है तो क्या ध्यान रखना चाहिए कि जो एसिडिटी है से हम बचके रह पाए ठीक है देखो एसिड तो बनने वाला है पर एसिड को हम कंट्रोल कैसे कर सकते एक तो आपकी लाइफस्टाइल और डाइस्टाइल मोडिफाइब करना यानि सबसे पहली चीज है कि हमारा पाचन है वो रात को ही होता है रात को आप 6-8 गंटे की नीन लो तब आपका पाचन इतना अच्छा हो जाएगा कि सूबे उठाओगे आपका पेट साफ हो जाएगा एकदम कड़करती भूख लगेगी और आप एकदम अच्छे से ब्रेकफास लोग तो यह रहा इरेगूलर लाइफस्टाइल को यानि मैनेज करना और इरेगूलर डायेट स्टाइल डायेट स्टाइल भी ऐसी चीज है कि जैसे आपको प्रॉपर टाइम पे खाना है कोई भी मिल्स कीप नहीं करना क्योंकि ऐसा माना जाता है कि भगवान ने हमारे पेट में यह हर चार गणते पड़ी लेगस करना करना है लंच करना・ सनक्तीय मी लेना ए और डिनर ना है खिक है तो इरेगूलर डायेट शियए सम मैनेज करना उसकी अपेट में क्या डाल हो वह भी बहुत इंपोर्टएंट अब आप एक गाड़ी है उसके अंदर कहरे सुन दाल के चलाओगे तो गाड़ी खराब हो जाएगी इसलिए आप पेट में ऐसा चीज दाल के चलाओ कि आपका हैल्थ अच्छा रहे तो बहुत ही स्पाइस जिसको एसी डिटी हो बहुत ही स्पाइसी चीजे जैसे हरी मिर्ची है गरम मसाले है चाट मसाले इसका ओपियोग कम आप लाल मीर्च जो कम तेज पढ़ती है हल्दी धनिया पावड़ा दे के जो सबजी बना के खानी है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है दूसरी चीज एक साइट्रिक असे जो पेट में होता है वो ज्यादा हो उसके ज्याद इसके ज्याद अलवा आप मिठे फुन इसके अलवा आप मीठे फुम्हें जेसे चीकु खासकते हो द्ही कास भुउट कब द कर अंति है पसे जीतना को एतना आच्छा इच्छा रहेगा उससे डाइजेशन बहुत ही अच्छा रहता है और कई बार हम लोग यह फास फूड वाली चीजें मना करते हैं कि उसमें बहुत ही तेज मसाले दाले होते हैं और देखते हैं तो फर्मंटेड नास्ते जैसे खमन, ढोकला, हंडवा, इडली, ढूंसा यह सब बेसन वाली चीजें बहुत ही एसिडिटी और गैस करती है तो उसका हो सके इतना कम यूज करें तो अच्छा रहता है और आप डाल राइस, रोटी सब्जी, कडी खिचडी, फिका दय, फिकी छास, मीटे फूट, ड्राइ फूट काई है आपको देखो एगदम हेल्दी झाल रहता है और आपको देखो